नमस्ते दोस्तों, मेरा चैनल में सबका स्वागत है। आज हम गणेश जी को चढ़ाने के लिए एक प्रसाद बनाते हैं। ये बहुत आसानी से हम बना सकते हैं। ये बनाने के लिए पौवा लिया है, फिर एक बाउल नारियल लिया है, उसमें तीन इलायची भी लिया है। मैंने इधर तो पूरा वाला लिया है, आपके पास अगर पाउडर है तो वो यूज़ कर सकता है। ये पौवा तो साफ़ करके लिया है। फिर एक बाउल गुड़ लिया है जागरी, फिर एक बाउल में किशमिश और कैशू नट लिया है, ये थोड़ा घी लिया है। पैन गरम हो गया तो हम गुड़ डाल के उसका चाशनी बनाना है, क्योंकि फिर बाद में हमको छलनी से साफ़ करके लेना है। अभी इसमें थोड़ा पानी डालना है। एक कप गुड़ लिया है तो आधा कप ही मैं पानी लिया है, और पहले पूरा नहीं डालने का, थोड़ा पानी डाल के देख लेना है। पानी डाल के अच्छा से मिक्स करके देखते हैं। ये थोड़ा पिघल जाए, बाद में हम इसको साफ़ करके ले लेते हैं। मैं चाशनी को ऐसे छलनी से साफ़ करके ले लिया। अभी मैं वापस वही कढ़ाई को साफ़ करके रख दिया। अभी उसमें थोड़ा घी डाल के जो कैश्यू नट और वो जो किशमिश है उसको हम थोड़ा फ्राई कर लेते हैं। ये ज़्यादा गर्म हो गया इसलिए मैंने ऑफ़ कर दिया। अभी इसमें थोड़ा डाल के हम फ्राई करके निकाल देते हैं। वापस कढ़ाई को गरम करने रख दिया। अभी वो जो चाशनी है ना गुड़ का, वो हम इसमें डाल देते हैं। इसमें ज़्यादा तार बनने की, जो दो तार कुछ आने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हमको ज़्यादा दिन के लिए रखने के लिए नहीं है ना। अभी ज़्यादा दिन रखना है तो दो तार तो आना चाहिए। अभी इसमें वो नारियल डाल के उसको भी अच्छा से पकाना चाहिए। और गुड़ और नारियल, इलायची सब उसमें अच्छा से थोड़ी देर ऐसे चलाते रहेंगे तो सब मिक्स हो जाएगा, उसमें मिठास अच्छा से आ जाएगा नारियल में। फिर हम थोड़ी देर के लिए उसको ठंडा करने रखेंगे, उसके बाद हम पौवा डाल के मिक्स करेंगे। गरम में डायरेक्ट नहीं डालने का। अभी ये ठंडा हो गया। अभी हम ये पौवा को इसमें अच्छा से मिक्स कर देते हैं। ये थोड़ा थोड़ा डाल के अच्छा से चलाना है।
अभी बाकी भी डाल के सब अच्छा से चलाते मिक्स कर देंगे। बस हमारा ये रेडी हो जाएगा अभी। ये कभी कभी बच्चों को भी चाहिए तो नाश्ता जैसे भी बना के दे सकता है। मैंने एक सर्विंग बाउल में निकाल दिया। अभी डेकोरेशन के लिए दो नारियल ऐसे रख दिया। अभी जो कैश्यू नट और किशमिश हमने जो फ्राई करके रखा था वो भी डाल के डेकोरेट कर देते हैं। अगर आपके पास दूसरा बादाम, पिस्ता जो भी हो वो भी डाल के डेकोरेट कर सकते हैं। सब लोग ज़रूर है अपने घर पर ट्राई कीजिएगा। अगले रेसिपी के साथ जल्दी मिलते हैं। Thank you.